गाइस अगर हम सब Credit Card का बैलेंस विड्रॉ करने के सोचते हैं तो कभी तो इमरजेंसी रहता है या तो कोई ऐसा पर्सनल वर्क होता है जिसमें हम सबको Credit Card का बैलेंस यूज करने में मजबूर कर देता है। बट उस स्थिति में अगर मान लीजिएगा आप कोई अदर एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफर किए हैं, अगर आपको बैलेंस फंस चुका है तो आप सबको कितना परेशानी होता है, होता है ना। तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि ये जो एप्लीकेशन है नया एप्लीकेशन है, बट ये एप्लीकेशन से पहले अगर आपको Instantly मनी ट्रांसफर करना है जो कि एकदम यानी कोई बैलेंस फंसे भी ना, कहीं वेटिंग में भी ना जाए और Instantly हमारे सेविंग अकाउंट में मनी ट्रांसफर होके आ जाए, तो आप सबके लिए जो ट्रस्टेड एप्लीकेशन वो है पेटीएम एप्लीकेशन। पेटीएम एप्लीकेशन के ऊपर मैं ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बनाया हूं, अगर आपको देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके और वीडियो के आइकन पर उसका लिंक भी आएगा तो उस पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको Instantly आपके सेविंग अकाउंट में मनी ट्रांसफर करके दिया जाता है। तो चलो गाइज पहले बताता हूं, अगर आप जब भी एप्लीकेशन से, जो कि नया एप्लीकेशन होगा, उस एप्लीकेशन से आप मनी ट्रांसफर करेंगे तो छोटा अमाउंट ट्रांसफर कीजिएगा, यानी सौ रुपया दो सौ रुपया ही ट्रांसफर कीजिएगा, उससे ज्यादा अमाउंट ट्रांसफर मत कीजिएगा। क्योंकि ये जो मैं बता दूं कि नॉलेज के लिए मैं आपको वीडियो बना के दे रहा हूं, आप सबको नॉलेज होगा और कभी इमरजेंसी अगर होगा तो आप सब ये एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। तो चलो गाइज शुरू करते हैं। गाइज ये जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के थ्रू भी आप अपना Credit Card को मनी को ट्रांसफर कर सकते हैं, जो कि आप देखेंगे तो इसमें मेंशन किया ही गया है कि credit card to bank account, IMPS money transfer और साथ में फंड ट्रांसफर का ऑप्शन इसमें दिया गया है। बता दूं कि जी वो फाइवलो एक प्लेटफॉर्म है, इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। बट आपको ये देखेंगे तो ये अप्रैल यानी पच्चीस अप्रैल को ये एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। इसका अगर आप सब डाउनलोड देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ अभी एक हज़ार आदमी ही इसको डाउनलोड करके रखा है, ठीक है। तो अगर आप सब करना चाहते हैं इस एप्लीकेशन के थ्रू तो आप सब सोच समझ के कीजिएगा। बट मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ आपको नॉलेज की वजह से बना रहा हूँ ताकि आप सबको अच्छा खासा नॉलेज हो सके और आप सब इस एप्लीकेशन को यूज कर सकें। तो चलो ये एप्लीकेशन ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ, तो ओपन वाला ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। जैसा ओपन वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस एप्लीकेशन के थ्रू यानी आप कौन सा मोबाइल नंबर से इस एप्लीकेशन को चालू करना चाहते हैं। तो एक मोबाइल नंबर इधर आपको फिल करना पड़ेगा। मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपकी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ये ओटीपी इधर आपको फिल कर देना है। ओटीपी जैसे आप फिल करेंगे, ओटीपी फिल करने के बाद कुछ आपसे परमिशन मांगा जाएगा, उस परमिशन को आपको अलाउ करना पड़ेगा। चलो हम इसको अलाउ कर देते हैं। अलाउ करने के बाद आपको बोला जा रहा है कि फंड ट्रांसफर करने के लिए आपको केवाईसी करना पड़ेगा, ठीक है। आप केवाईसी देखिए, केवाईसी इधर आपको दिया गया है कि आप आधार के थ्रू इसको आप केवाईसी कर सकते हैं, जो कि Instantly आपका केवाईसी भी इधर से हो जाएगा। गाइस जब तक अगर आप ट्रस्टेड जो एप्लीकेशन होता है उस एप्लीकेशन को अगर आप केवाईसी नहीं करते हैं तब तक आप उस एप्लीकेशन से मनी ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं।
जो के वाई सी अगर आपको वॉलेट नहीं मांगेगा तो समझ लीजिएगा कि वो वॉलेट फ्रॉड है, आपको कभी भी चूना लगा सकता है। तो अगर हम इस के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि अपना फुल नाम, ईमेल आईडी, आप एक अपना एक सेल्फी, साथ में पैन कार्ड का डिटेल्स, आधार कार्ड का और फ्रंट बाइक दोनों आपको आधार कार्ड की तरफ से अपडेट करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे में क्वेश्चन आपको दिया गया है सबमिट का, तो आपको सबमिट पर क्लिक करना पड़ेगा। फिर जाकर आपका ये के वाई सी कंप्लीट होगा, जो कि आर बी आई गाइडलाइंस के अनुसार ऊपर में आप देखेंगे तो बताया गया है कि आपका के वाई सी हो जाएगा। के वाई सी होने के बाद आप बोलेंगे कि मनी ट्रांसफर कैसे करेंगे। मनी ट्रांसफर करने के लिए इधर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा बैंक का ऑप्शन, अभी आप बैंक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इधर एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा एड Bank account का ऑप्शन, आप एड Bank account पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको जो भी Bank account money transfer करना है उस अकाउंट होल्डर का नाम क्या है, अकाउंट नंबर क्या है, I F C code क्या है, ईमेल आईडी, एक मोबाइल नंबर डालिए और एड बैंक पे क्लिक कर दीजिए। ये सब डिटेल्स फिल करने के बाद आपको एड बैंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एड बैंक पे क्लिक करेंगे, अभी आप देखेंगे तो आपका Bank account ऊपर में ऐड हो चुका है। अभी आपको जो मनी ट्रांसफ़र किया जाएगा वो किया जाएगा I am P S के थ्रू किया जाएगा, ठीक है। I am P S के थ्रू जब आप मनी ट्रांसफर होता है तो कुछ देर आपको टाइम ही लगता भी है, आपको याद रखना है। उसके बाद आपको मनी ट्रांसफ़र करने के लिए इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। चलो हम इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको देखेंगे तो इधर एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है फंड ट्रांसफ़र का, ठीक है। ट्रांसफर नो का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है, ट्रांसफर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कितना अमाउंट आपको ट्रांसफर करना है आप इधर से चॉइस कर सकते हैं। जैसे कि मैं चॉइस करता हूँ एक सौ रुपया। एक सौ रुपया चॉइस करने के बाद देखिए आपको कब ये बैलेंस ट्रांसफर करवाना है, जिसमें आपको दिया गया है master card, Visa card, master card, American Express, साथ में हर एक प्रकार का Credit Card आपको इधर से दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपको जो भी Credit Card से मनी ट्रांसफर करना है आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको टाइमिंग पूछा जा रहा है, ठीक है। बहत्तर घंटा के अंदर चाहिए, अड़तालीस घंटा के अंदर चाहिए, बारह घंटा के अंदर चाहिए, तीस मिनट के अंदर चाहिए आपको बैलेंस आपके सेविंग अकाउंट में, तो आप इधर से उसके आपको अनुसार से आपको फ़ी भी देना पड़ेगा। अगर आप बहत्तर घंटा में चाहिए आपको देना पड़ेगा उसका फ़ी दो रुपया चौहत्तर पैसा। अगर आपको अड़तालीस घंटा के अंदर चाहिए तो आपको फ़ी देना पड़ेगा तीन रुपया चौदह पैसा। अगर आपको बारह घंटा के अंदर आपके अकाउंट में बैलेंस चाहिए तो आपको देना पड़ेगा चार रुपया उन्नीस पैसा। और तीस मिनट के अगर आपको अंदर चाहिए आपको बैलेंस आपके सेविंग अकाउंट में तो आपको देना पड़ेगा चार रुपया निन्यानवे पैसा, यानी टोटल आपको पाँच रुपया समथिंग देना पड़ेगा। तो अगर आपको इमरजेंसी हो चुका है, अगर आपको इमरजेंसी में इतना बैलेंस चार्ज देके अगर आपको मनी ट्रांसफर करना है तो आप सब कर सकते हैं। जो कि देखिए इसमें हर एक प्रकार का दिया गया ऑप्शन, आपको जो भी Credit Card से मनी विड्रॉ करना है आप कर सकते हैं, जो कि हर एक कार्ड इसमें एक्सेप्टेबल है, तो आप सब कर सकते हैं, ठीक है। आपके देखें आपको चार्ज अलग से आपसे नहीं लिया जाएगा। चार्ज जो होता है जब आप जैसे मान लीजिएगा आप सौ रुपये विड्रॉ किए हैं तो आपके अकाउंट से ही चार रुपया काट लिया जाएगा, जो कि इधर देखें इधर टाइमिंग दिया गया आपको ऑटोमेटिक आप सौ रुपया विड्रॉ करेंगे और आपके उसी अकाउंट में से आपका चार रुपया निन्यानवे पैसा काट लिया जाएगा। अभी आपको प्रोसेस पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद अभी मैं आपको बताया कि आपको आरबीआई गाइडलाइंस का अनुसार है, जो कि ट्रस्टेड एप्लीकेशन होता है, आपसे केवाईसी मांगता है, केवाईसी आपको फिल करना पड़ेगा, सबमिट पे क्लिक करना पड़ेगा। बारह घंटा के अंदर अंदर आपका केवाईसी कंप्लीट होता है, फिर जाकर आप ये एप्लीकेशन के थ्रू मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो कि चार्ज थोड़ा हाई लेवल का है बट ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, जो कि आप सबको मालूम है कि आरबीआई गाइडलाइंस के अनुसार ये एप्लीकेशन काम कर रहा है। तो अगर आप सब ये एप्लीकेशन के थ्रू मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने Credit Card का, तो आप सब कर सकते हैं।